हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो यार cuet 2022 का तो हो गया समय समाप्त। अब आते हैं किसकी, नए सेशन की, यानी cuet 2023 के लिए कैसे क्या प्रिपेयर करना है। उससे पहले जो बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है वो अभी से दिमाग में रखना है। वो क्यों रखना है, ताकि आप उस हिसाब से प्रिपेयर कर सको। एक वीडियो मैंने बताई थी कि आप कैसे बोर्ड एग्जाम्स और सीयूईटी के लिए कंडक्ट कर सकते हैं, सारी तैयारी प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, तो वो आप जरूर देख लीजिएगा। अभी फिलहाल जो हम जानकारी लेके आए हैं वो ये है कि 2023 के सीयूईटी के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स वगैरह कैसे क्या आपको सबमिट करना है, क्या क्या चीजें होनी चाहिए, क्या तो जो अभी से कर लोगे ना आप तो बाद में आपको झंझट नहीं रहेगी, है ना। तो पूरी जानकारी यहाँ आपको Eligibility Criteria से रिलेटेड, फॉर्म से रिलेटेड, सारी की सारी जो एग्जाम सेंटर्स है, सारी जानकारी आपको यहाँ मैं देने वाला हूं। आपको क्या करना है दोस्तों, मैं भी इसको शेयर करना है ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच जाए, और भाई चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की पूरी जानकारी आपको यहीं इसी चैनल पर मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं भैया। cuet 2023 की हम बात कर रहे हैं, इसके application forms, exam dates, eligibility criteria, patterns वगैरह सारी चीजें कैसे क्या होने वाली हैं। तो सबसे पहली चीज तो याद रखना है आपको 2023 के लिए, अभी तो नहीं है बहुत जल्दी कि कल परसों 15 दिन महीने भर, नहीं नहीं नहीं, अभी आपके पास समय है और वो समय है इसीलिए आपको पहले से सारी जानकारी देना चाह रहा हूं, ठीक है भाई। इसका नाम क्या है, common university entrance test, CUET। ये कई बार सीधा क्वेश्चन यही पूछ लिया जाता है कि सीयूईटी का फुल फॉर्म क्या है ना। तो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है 2023 के एडमिशन के लिए, इसकी हम प्रोसेस की बात कर रहे हैं 2023 के लिए, ठीक है भाई। जो कि कंडक्ट कराएगी कौन, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जिसको बोलते हैं एनटीए, है ना। और एनटीए ही रिस्पॉन्सिबल है इस एग्जाम्स के लिए, ठीक है। सारे बड़े एग्जाम जो है भारत के वो एनटीए ही करवा रही है, ठीक है। सो भैया ये एडमिशन प्रक्रिया के लिए कौन कौन सी एडमिशन प्रक्रिया के लिए, चाहे वो यूजी प्रोग्राम हो चाहे वो पीजी प्रोग्राम हो, सबके लिए ये प्रक्रिया कर दी गई है लागू। इसमें बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट कर रही है, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, बीएचयू हो, एएमयू हो, जेएनयू हो, चाहे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी हो, और बहुत सारी तमाम लगभग 100 के आसपास जो यूनिवर्सिटी है, इनमें सारी सेंट्रल, स्टेट और डीम्ड सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटी तक पार्टिसिपेट कर रही है। वो अपने बच्चों को एडमिशन यूजी और पीजी प्रोग्राम में सीयूईटी के बेसिस पर ही देने वाले हैं। इस साल बहुत सारी यूनिवर्सिटी, लगभग 90 यूनिवर्सिटी ने ये पैटर्न अपनाया था। नेक्स्ट ईयर बढ़ जाएंगी, याद रखिएगा, है ना। तो सारी यूनिवर्सिटी आपके इसी एग्जाम के स्कोर कार्ड के बेसिस पर मेरिट में आपको क्या है एडमिशन देने वाले हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यूजी और पीजी प्रोग्राम्स के लिए ये सारा का सारा सीयूईटी का एग्जाम। अभी याद रखिएगा 154 ये टोटल ऑल ओवर इंडिया में टेस्ट सेंटर बनाए गए हैं, किसके लिए, cuet 2023 के। CUCET का मतलब भी वही है, कॉमन यूनिवर्सिटी सेंट्रल।
एग्जामिनेशन, है ना, वो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है उसका, central university common entrance test, जिसको अब सीयूईटी ही बोल दिया गया है। ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए पहले अलग कर रहे थे, अब सबके लिए एक कर दिया है, है ना। सो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। यहाँ यूजी पीजी दोनों कोर्सेज के लिए ये करवाया जा रहा है, याद रखिएगा, ठीक है। इसको कहाँ से क्या कैसे सारी चीजें को करना है, उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले तो याद रखिएगा कि CUET या CUCET, तो इसमें परेशान नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों एक ही चीज है, ठीक है। इसको कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट बोल रहे हैं। पहले ये central university common entrance test हुआ करता था, ठीक है। एनटीए इसको कराने वाली है पीजी यूजी लेवल के कोर्सेज के लिए। ऑनलाइन मोड में ये एग्जाम होने वाला है, याद रखिएगा। कैसा होता है? Online CBT, computer based test होता है यहाँ पे ऑनलाइन, ठीक है। सो एग्जाम का मोड भी यही है और सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, स्टेट यूनिवर्सिटी हो, डीम्ड यूनिवर्सिटी हो, साथ ही साथ कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटी भी है जो यहाँ पर एडमिशन सीयूईटी के बेसिस पर लेने वाली है। तो यहाँ पर आपको इस पे फोकस करना है। अब इनकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या क्या है याद रखिएगा। तो भैया ये जो इवेंट्स है ये 2023 के लिए टेंटेटिव है, हाँ, कि कराया जाएगा। ये इनने पोस्टपोन मतलब प्रपोज कर दिया है इस चीज को कि इस टाइप से होने वाला है। ऑनलाइन जो सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन होगा वो पहले वीक में अप्रैल में स्टार्ट हो जाएगा 2023। तो अप्रैल तक तो आपके सारे बोर्ड एग्जाम्स और बाकी के एग्जाम्स भी कंडक्ट हो जाएंगे, रिजल्ट वगैरह भी आ जाएगा। तो भाई आपको बिल्कुल तैयारी करके रखना है, पहले वीक से ही ये फॉर्म्स फिल होना चालू हो जाएंगे। इनकी लास्ट डेट हो जाएगी मई का पहला, एक महीना पूरा पूरा मिलने वाला है फॉर्म फिल करने को। इसके बाद भाई साहब एप्लीकेशन में कुछ गड़बड़ी हो जाती है, कई बार बच्चों से जल्दबाजी में हो जाती है, मैं इसीलिए ये पहले ला रहा हूं ताकि आपसे गलती ना हो। लेकिन फिर भी गलती हो गई तो मई के चौथे वीक तक आप करेक्शन उसमें कर सकते हैं। करेक्शन के बाद आपका admit card second week June में आपका रिलीज हो जाएगा और एग्जाम जुलाई में होने वाला है, ठीक है भैया। पहले वीक जुलाई में जो है आपका एंट्रेंस हो जाएगा, उसकी आंसर की आ जाएगी सेकेंड वीक में, रिजल्ट आ जाएगा सेकेंड वीक में जुलाई में ही, ठीक है। और जो काउंसलिंग हो जाएगी वो थर्ड वीक से स्टार्ट हो जाएगी जुलाई से। इस बार तो थोड़ा लेट हो गया प्रोग्राम, लेकिन नेक्स्ट ईयर आपका बिल्कुल टाइम पे ही हो जाएगा सारा का सारा काम, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी याद रखिए, ये यूजी कोर्सेज के लिए है, इसको याद रखना है। फिर भैया पीजी कोर्सेज की बात कर ले तो भैया सेकेंड मई में, सेकेंड वीक में यहाँ पर आपके पीजी कोर्सेज के लिए ये फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। Last date second week of June, एक महीना पूरा आपको यहाँ पर मिलेगा Application Form के लिए। और लास्ट डेट जो है यहाँ पर वो भैया सेकेंड वीक ऑफ जून हो जाएगी इसकी एंट्रेंस एग्जाम के लिए, ट्रांजैक्शंस के लिए। एप्लीकेशन में करेक्शन एक वीक का और टाइम मिल जाएगा, थर्ड वीक तक आपको ये करेक्शन कर लेना है। और भैया admit card third week of June में रिलीज कर दिए जाएंगे। और आपके एग्जाम्स की अगर बात करी जाए तो एग्जाम होगा जुलाई के पहले वीक में ही, पीजी का, यूजी भी पीजी भी सेम जुलाई में ही होने वाला है। और सेकंड वीक में उसका आंसर की दोनों का रिलीज हो जाएगा यूजी पीजी। साथ ही साथ रिजल्ट भी सेकंड वीक ऑफ जुलाई में दोनों का आ जाएगा और थर्ड वीक से दोनों की ही काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये सारी की सारी चीजें कमेंसमेंट है, याद रखिएगा, टेंटेटिव डेट है, कैलेंडर है, जो प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा Application Form को कैसे फिलअप करना है, तो आपको कहाँ जाना है, CUET की वेबसाइट पे जाना है, जो क्या है C U E T dot N T A dot N I C dot I N, ठीक है। सो ये आपकी वेबसाइट रहेगी, इस पे आप जाओगे और इस पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है और रजिस्ट्रेशन के साथ सारी की सारी चीजें आपको करनी है। ये लिंक अभी नहीं आई है तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, ये बता चुका हूं मैं, अप्रैल में एक्टिव होगी ये डेट, ठीक है ना भाई। तो यूजी रिलीज कर दी जाएगी मई में, अप्रैल और मई में ये रहेगा, पहले से पहले वीक में। पीजी के लिए ये जून में, मई से जून में हो जाएगा। और फिर इसमें आपको क्या करना है, सारी की सारी फॉर्म को आपकी पर्सनल डिटेल आपको फुलफिल करनी है, नाम वाम स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक आपको नहीं करना है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको देना है, यूनिवर्सिटी प्रोग्राम के सिलेक्शन के लिए आपको सारे के सारे टेस्ट वगैरह जो भी रहेंगे उसमें डिटेल्स फुलफिल करनी है और आपकी एग्जामिनेशन सिटी को आपको चूज करना है, कहाँ आप प्रेफर करेंगे एग्जाम देना। इसके बाद आपको सारी की सारी स्क्रीन कॉपी लगानी है डॉक्यूमेंट्स की, याद रखिएगा अपने फोटोग्राफ की, सिग्नेचर की और सारे कैटेगरी के जो सर्टिफिकेट्स हैं आपके, उन सारी चीजों को आपको यहां पर क्या करना है, डॉक्यूमेंट्स में सबमिट कर देना है। भाई पीजी के लिए भी सेम टू सेम सारी चीजें हैं, अगर कोई गलती हो जाती है तो करेक्शन विंडो भी आपके लिए एक वीक के लिए खोली जाएगी, जो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है भाई। फाइनली आपको उसको सबमिट करने के बाद उसकी जो फी है उसको फिल करने के बाद भाई पे हो जाएगा, तो उस जो प्रिंट आउट रहेगा फाइनल फॉर्म का वो आपको निकाल लेना है ताकि फ्यूचर में वो आपके यूज आ पाए। तो ये पूरी की पूरी जानकारी थी कि क्या कैसी डेट्स होने वाली है, क्या आपका एप्लीकेशन का Criteria होने वाला, क्या क्या चीजें लगने वाली है और कैसे आपको ये फॉर्म सबमिट करना है। तो बस ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर और ये वीडियो की जो जानकारी है ना दोस्तों मैं भी शेयर करिए ताकि उनका भी भला हो जाए। और ऐसी ही जानकारी के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.